नमस्कार, A to Z dishes उशया कोरजानी में आप सबका स्वागत है ना बनाना भी इसे काफी आसान है, काफी फटा फट से बन जाएंगे और एक्दम कुर कुरे जब आप इसे खाएंगे आपको मज़ा आ जाएगा और अब इतना मौसम अच्छा है ना तो ये पकाड़े बनाना तब बनता है तो बैंगन के पकाड़े बनाने के लिए देखे इस तरह से ये जो लंबे वाले बैंगन आते आपको वो लेने हैं अब इसको मैंने पानी से अच्छे से वाश कर लिया है, इसके ओपर का जो ग्रीन वाला पाट है उसे निकाल लीजे और इस तरह से लंबे लंबे टुकडों में पतले पतले काट लीजे ज़्यादा मोटे नहीं रखेगा, जब आप इसे कट करें नहीं तो ये क्या कच्छे लगेंगे जब आप इसे बेशन के गोल में से अच्छे से कोट करके फ्राइ करेंगे न तो देखे इस तरह से पत्ली पत्ली पत्तियां कट कर लेनी है और बैंगन देखे इस तरह से लंबे लेंगे न तो काफी अच्छे होंगे काफी बढ़िया लगेंगे तो यहाँ पर आप देख सकत हैं मैंने से 10 से 15 मिनिट तक नमक डाल कर इस तरह से आपको इसे अच्छे से रख देना है तो देखे इस तरह से पूरे में नमक डाल कर रख दीजे जब तक इसे हमने रखा है तब तक हम गोल बना लेते उसके लिए एक बेशन और एक चौथाई कप चावल का आठा चावल के से जो पकोड़े काफी जाद कुरकुरे बनता है तो जरूर एट कीजेगा एक चौथाई चमच हल्दी पाउडर आदी चोटी चमच इसके अंदर में डाल रहे हूं एक चौथाई चमच जितना जीरा और एक चौथाई चमच जितनी अजवाइन डालना बिल्कुल ना भूल एक दम पतला नहीं करना है अगरा तयार करना है इसलिए थोड़ा थोड़ा करकर लिग पानी डाले और गरा गोल तयार करें यानिकि थिक बैटर तो यहां पर आप देख सकते हैं बेशन की कोई भी गुठली नहीं रहनी चाहिए तो बस अच्छे इसे अपने हाथों की मत्स इसे गोल को बनाएं थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर यहां पर आप देख सकते हैं पानी डाल कर अच्छे से मिक्स कर लिए अब इसके अंदर स्वादर नमक और एक चौथाई चमच बेकिंग सोडर डाल देंगे और इसे हम फिर से अच्छे से देखे इस तरह से मिक्स कर लें अगर आप पतला गोल बनाते है तो यह तुकड़ो पर अच्छे से नहीं चिपके गा और आपके पकोड़ अच्छे नहीं बने गए गाड़ा गोली बनाईगा दोनों तरब से अच्छे से गोल लागाने के बद घरम तेल में आपको डालना है और जैसे नीचे से प्राइय ह लगते हैं सिर्फ आपको इसमें दो बातों का ध्यान रखना है एक तो यह कि बैंगन को जब आप काटे तो पतला काटें और दूसरी बात है कि इसका जो गोल है आपको गाड़ा बनाना यानिकि थिक बैटर बनाना है बस यह दो चीज़े ध्यान रखे और आपके पकोड़े बहुत ही बढ़िया बनेंगे देख सकते एक दम यह कुरकुरे हो गए बहुत ही टेस्टी लग रहे तो बस इस तरह से प्लेट में से निकाल लीज़े और इसी तरह से मैंने सारे तयार कर लिया है और इसके साथ आप सर्व कर सकते खटी चटनी या फिर केच्चुप के साथ कुई स्पाइसी चटनी के साथ इसे जरूर ट्राइ कीजेगा बहुत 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 ही पसंद आएंगे सभी को तो से ट्राइ कीजो मुझे कमेंट सेक्शन बताए रेसेपी कैसी लगे हो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना बूले थांक्यू फॉर वाच्छे क्या है?